दोस्तों, आज के वीडियो के अंदर मैं आपको एक ऐसा तरीका बताऊँगा, अगर पत्नी ने आपके ऊपर दहेज प्रताड़ना आईपीसी 498 का केस किया है या फिर मेंटेनेंस का केस किया है या फिर आप पत्नी से डाइवोर्स लेना चाहते हैं तो हर जगह है जो आपको सक्सेस मिलेगी, पत्नी का दहेज प्रताड़ना का केस पूरी तरह से खारिज हो जाएगा, पत्नी का मेंटेनेंस केस भी खारिज हो जाएगा और आपको है जो आसानी से डाइवोर्स भी मिल जाएगा। तो इसके लिए है जो आपको क्या करना होगा, इसकी डिटेल के अंदर जानकारी मैं इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। बस आपको क्या करना है कि वीडियो को बिल्कुल अंत तक देखना है, कहीं से भी वीडियो को स्किप नहीं करना है, क्योंकि आपको अच्छे से पता है आधे अधूरे वीडियो से कोई भी जानकारी समझ में नहीं आती है। ये आपका अपना चैनल है, इसको अगर आप अब तक सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो पहले आपको सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन को भी दबाना है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो welcome दोस्तों, मैं हूं आपका अपना Advocate Jitendra. दोस्तों, ये चीज आपने देखी होगी, इस चीज को आपने नोटिस किया होगा कि कोर्ट के अंदर जितने भी केस पत्नी की साइड से चल रहे हैं तो उन केसों के अंदर है जो ज्यादा सुनवाई पत्नी की होती है, पत्नी का ही है जो ज्यादा कुछ सुना जाता है, पति लोगों का है जो ज्यादा कुछ नहीं सुना जाता है। अगर पत्नी के द्वारा झूठे केस भी डाले जा रहे हैं, पत्नी के पास में अगर उन झूठे केसों के सबूत नहीं है तब भी है जो रिजल्ट पत्नी के पक्ष के अंदर चला जाता है, पति के पक्ष के अंदर है जो नहीं जाता है। तो यहाँ पे सबसे बड़ी मिस्टेक, सबसे बड़ी गलती है जो पति की तरफ से क्या हो जाती है, जिससे पति की सुनवाई हो ही नहीं पाती है और रिजल्ट है जो पत्नी के पक्ष के अंदर चला जाता है। तो सबसे मेन गलती तो पति की ये होती है कि पति उस केस के अंदर एक्टिव नहीं होते हैं, अच्छे से मजबूती से जो बात नहीं रखते हैं, कोर्ट के अंदर है जो प्रेशर नहीं बनाते हैं, जिससे है जो पति की कुछ भी नहीं सुनी जाती है। अब पति को करना ये होगा कि अगर पति किसी भी केस को खारिज करवाना चाहते हैं या फिर किसी भी केस को अपनी तरफ करवाना चाहते हैं, उसका पूरा रिजल्ट है जो पति अपने पक्ष के अंदर लेना चाहते हैं, तो इसके लिए है जो पति को कोर्ट के अंदर पांच बातें रखनी होगी। जैसा कि यहाँ पे मैं वीडियो की स्टार्टिंग में आपको बताया हूँ कि अगर पत्नी दहेज प्रताड़ना का केस करती है, मेंटेनेंस का केस करती है, फिर पति पत्नी से डाइवोर्स लेना चाहते हैं, तो सारे के सारे केस है जो पति के पक्ष के अंदर आ जाएंगे। बस ये पांच बातें हैं जो पति को कोर्ट के अंदर रखनी होगी। तो इसमें पहली और मेन बात ये आती है, पति को ये साबित करना होगा कि पत्नी बिना किसी कारण के पति से अलग रह रही है। जैसा कि आपने देखा होगा कि ज्यादातर पत्नी है जो जो भी केस करती है वो अपने मायके से करती है और वहां पे ये बताती है कि पति खुद गलत है, वो है जो मुझे नहीं रख रहे हैं। बस पति उस चीज को अगर कोर्ट के अंदर साबित कर देते हैं कि पत्नी बिना किसी कारण से पति से अलग रह रही है, यानी कि पति ने अगर उस पत्नी को लाने के लिए हर संभव प्रयास किया है, भरसक कोशिश की है, जैसे पति ने लीगल नोटिस भेजा है, मीटिंग वगैरह भी की है, या फिर सेक्शन नाइन का केस किया है, उनके सारे सबूत प्रमाण वगैरह है जो पति के पास में है, कुल मिला के पति ये साबित कर देते हैं कि पत्नी बिना किसी कारण के ही है जो पति से अलग रह रही है, तो यहाँ पे जो भी रिजल्ट है वो पति के पक्ष में आना है जो पॉसिबल हो जाएगा। तो पहली बात तो है जो पति को ये साबित करनी होगी। अब दूसरी बात पति को ये साबित करनी होगी कि जैसा कि पत्नी हर एक केस के अंदर आरोप लगाती है कि पति ने, पति के घर वालों ने, रिश्तेदारों ने है जो उसके साथ में प्रताड़ना की है, तो यहाँ पे पति को इस चीज को साबित करना है कि प्रताड़ना पत्नी के साथ में नहीं हुई है, उसके साथ में हमारे द्वारा नहीं की गई है, उल्टा उसने की है। जैसे बहुत से मामलों के अंदर देखने को मिलता है कि पत्नी जब साथ में रहती है तो बहुत ज्यादा अत्याचार करती है, सास ससुर को परेशान करती है, पति को परेशान करती है। तो इनसे रिलेटेड अगर सबूत पति के पास में है तो पति इन सबूतों को कोर्ट के अंदर दे और सारा का सारा परिणाम है जो पति के पक्ष के अंदर आ जाएगा।
अब इसमें तीसरी मेन बात क्या है? मेन बात यह है कि जैसे पत्नी केस तो डाल देती है, पर पत्नी है जो कोर्ट के अंदर आती नहीं है, तो इन चीज़ों को भी है जो पति को कोर्ट के अंदर रखना है, साबित करना है कि अगर पत्नी के साथ में क्रुएल्टी हुई है, उसको अगर न्याय चाहिए, उसने अगर केस डाले हैं, मतलब उसके साथ में गलत हुआ ही नहीं है, वो इस वजह से है जो कोर्ट के अंदर नहीं आ रही है, तो ये बात है जो पति को कोर्ट के अंदर रखनी है, जिससे पूरा मामला है जो पति के पक्ष के अंदर झुक जाएगा। अब इसमें चौथी बड़ी बात यह आती है कि जैसे बहुत से मामलों के अंदर देखने को मिलता है कि पत्नी पति से अलग हो जाती है और अलग होने के काफी टाइम के बाद में पति के ऊपर केस फाइल करती है, तो इससे भी है जो पति का ग्राउंड मजबूत होता है, क्योंकि अगर उस पत्नी के साथ में रियल में गलत हुआ है, देखो अगर कोई पीड़ित है, दुखी है, उसके साथ में गलत हो रहा है, तो तुरंत एक्शन लेता है, इतना टाइम नहीं लगाता है। तो जितना अधिक टाइम पत्नी लगाती है पति से अलग होने के बाद में केस डालने के अंदर, तो, तो उससे है जो पति को बहुत बड़ा फायदा मिलता है। तो इस चीज को भी है जो पति को कोर्ट के अंदर साबित करना है। अब इसमें पांचवी बड़ी बात यह आती है कि अगर पत्नी जितने भी आरोप लगा रही है, उन आरोपों के अगर पत्नी के पास में सबूत नहीं है, केवल पत्नी आरोप लगा रही है, तो इन चीजों को भी है जो पति को कोर्ट के अंदर रखना है कि पत्नी आरोप लगा रही है तो इसको साबित भी तो करना चाहिए ना, आरोप लगाने से काम थोड़ी चलेगा। ऐसे तो कोई भी किसी के ऊपर आरोप लगा देगा, कोई भी है जो किसी की जिंदगी बर्बाद कर देगा, तो ऐसा थोड़ी हो जाएगा। फिर कानून का मतलब क्या हुआ? तो इन चीजों को है जो आप कोर्ट के अंदर रखिए, पत्नी साबित करेगी तभी है जो पत्नी को फायदा मिलेगा, अन्यथा है जो नहीं मिलेगा। ये पांच महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट बातें हैं जिनसे पति को है जो पूरा सौ परसेंट फायदा मिलेगा, चाहे पत्नी कोई से भी केस क्यों ना करे या फिर पति कोई भी केस क्यों ना करे, हर तरह से है जो पति का फायदा हो जाएगा। बस ये मजबूती से पांच बातें रखे जिससे आपको कन्विंस करे, अच्छे से है जो पति रिजल्ट ले सकेंगे। जानकारी समझ में आ गई तो पति को क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, जो भी वीडियो देख रहे हैं सभी को लाइक करना है और शेयर भी करना है जो और लोगों तक ये जानकारी पहुंच सके। तो वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।